यास बच्चा लोग वेल्कम बैक तो आपका अपना चैनल शेफर्स एडूकेशन में आपका दोस्त आपका मेंटर्स यह मोहित्ता पढ़िया और सर हम क्या करते हैं हर बार आपको पता है हम यहां आते हैं और आपके लिए कुछ बनाते हैं कुछ ऐसे वीडियोज लाते कुछ ऐसे परटिकुलर टॉपिक लाते हैं जो आपके अगया कंपाई को आपके लिए बहुत आसान बहुत सिंपल बनाते है मुझे बहुत बार बच्चे ऐसा पूछते भी किसा का यह सलसला बनतो नहीं होगा सर शायद अभी कबार र रोज यहां बैठता हूँ कोई होता नहीं है फिर वह अकले भी यहां आकर रोज बैठूंगा आपके लिए बहुत-बहुत-बहुत-बहुत खामके वीडियो बनाओंगा और मैं इतना आपको प्रोमिस करूंगा जिए वीडियो हमेशा इस चाइनल पर रहेंगे आपके लिए हमेशा accessible रहेंगे मैं आपको सारे topic सारे sums accounts के सारे basic lectures economics के और सारे के सारे lectures organization of commerce के यहीं पर deliver करने वाला हूँ सुरपल Gujarat board मैं आपको honestly बता रहा हूँ कि कुछ time जाने दो in a month or two आपके सारे chapter सारे topic इस channel पर रहेंगे यह channel आपके लिए भगवान होगा that's a promise to you people right so we are working really hard I'm saying you really really hard right it's not easy to come over here on daily basis रोज सुबह यहां आके बैठना lectures record करना और बहुत सारे बच्चों तक अपने lectures को पहुचाना बस आपसे इतना सा return में चाहेंगे तोड़ा सा motivation मिलता है जब आपके comments आते हैं तोड़ा सा अच्छा लगता है कि आपने इस वीडियो को देखा आपने इस वीडियो को पसंद किया बहुत अच्छा लगता है जब हमारा परिवार बड़ा होता है लोग जूटते है हमने जब यह चानल चालो किया था हम जीरो थे लाइक हमारे अच्छा टॉपिक रहेगा यह एक तरीक से सकेंड पार्ट है अगर आपने फर्स वीडियो नहीं भी देखा हो डिस इन इंडिपेंडनेंट टॉपिक यहां पर हम सीखने वाले हैं एक नया सा अकाउंट बनाने एक नया सा अकाउंट क्रिएट करना है सो बेजिक लिए अकाउंट अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर इतने सारे अकाउंट अलड़ी है रिवैलुएशन अकाउंट बनाने की क्या हाज़र होता है सो डोंट वरी मैं आपको लॉजिक कॉंसेट के साथ में बहुत सारे सम्स भी करवाऊंगा और आपकी 100% क्लेरिटी के बाद म आए मैं यहां से जाओंगा डोंट परी तो चलिए आते हैं आज हम लोग हमारे नए टॉपिक पे जिसका नाम रहेगा रिवैलुएशन अकाउंट सबसे पहले मन में सवाल आएगा यह अकाउंट बनाया क्यों जा रहा है रिवैलुएशन अकाउंट बनाने का बेजिक करता है इस बेजिक कॉमन सेंस कि जिस दिन अब एसेट परचेस करते हैं उसके बाद में रेगिलर बेजिसमों एसेट की वैल्यू को रिवैल्यू नहीं किया जाता है वह सामने वाले कॉम्लेक्स में मैंने एक शॉप खरी दी जब मैंने वह शॉप खरे लिटी वह शॉप 30 अब 30 लेक्स के शॉप थी आज आज से 5 साल वदो शॉप कितने की हमें नहीं पता तो उसके लिए हम भी वैल्यूएशन करते हैं आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर अब इसको हर साल क्यों नहीं करते हर 31 तारिक को हम वैल्यूएशन पता लगा सकते हैं तो सर कैसे पता ल जो हमने 30 लाक में ली थी आज 50 लाक की हो गई है बट जब वो बिकेगी तो जानो बाते करने में और exact transaction करने में फर्क होता है So it's not possible to revalue all the assets and liabilities on regular basis तो भाई हम यह revolution करते करें सर जब कभी भी किसी partner के ratios में changes आएंगे किसी भी reason से admission के लिए retirement के लिए death के लिए कोई भी reason से partner के ratio में जब भी changes आते हैं partners को इन चीज़ों को revalue करना पड़ता है क्योंकि अभी तक के जो भी assets थे partner के पुरारे ratio में थे अब partner अपना ratio चेंज करके new ratio में ला रहा है तो आपको सारे assets को सारी liabilities को revalue करना पड़ता है उसके लिए हम बनाते हैं revaluation account मैंने कल कुछ बच्चों को revaluation account सिखायता है यह बहुत टॉफ टॉपिक है हमारी स्कूल में इस टॉफिक में 6 दिन लगे दे प्लीज सर अराम से बता रहा है मैंने उनको कहा था दस मिनिट बात में मुझे यही वापस से लाइन रिपीट करना प्लीज मैं वेट करूंग आफ्टर 10 मिनिट्स और यह बता रहा हूं मैंन करन का बेजिक फॉर्मेट वही रहता है जो आज तक बनता रहा है लेफ्ट साइड में डेबिट आएगा जो हमेशा आता है राइट साइड में क्रेडिट आएगा जो हमेशा आता है सेंटर लाइन आप डबल कर दो जिससे आपको exactly आइडिया रहे कि भईया कहां पर बट सोचना इस तरीके से है डेबिट में आते हैं सारे के सारे नुकसान और क्रेडिट में आते हैं सारे के सारे फाइदे क्या आता भईया डेबिट में आता है सारा का सारा नुकसान और क्रेडिट में आता है सारा का सारा फाइदा मतलब जब कभी भी रिवैलुएशन के अ आपको लुक्सान होगा आप करेंगे debit जब कभी भी valuation में आपको फाइदा होगा आप करेंगे credit तो याद रहेगी मेरी बात जब भी लुक्सान होगा debit जब بी फाइदा होगा credit debit side पे आएंगे लुक्सान और credit में तुन था दyszाव में आच我們的 मैं बच्चा समझदार है इसको अकाउंट पर्फेक्क्ली आता है एक इंप्रेशन क्रिएट होता है चलिए सो यहां पर तो अमाउंट ही रहने वाला है बाई डिफॉल्ट अब मैं आपको इलस्टेशन देता हूं चलिए मेरे पास एक लैंड थी पांच लाक रुपे की जमीन हो गया एक लाक का किस चीज में हुआ हमें फाइदा हो गया लैंड में हमने जमीन में एक लाक का फायदा कर लिया है वैसे हमारे पास एक मड़ी वह मशियन हमने लीक्तीी धाई लाक रुपे में आज उस मशिन की value तिरफ और सिर्फ आज उस machine की value सिर्फ और सिर्फ दो लाख है मतलब भईया हमें नुक्सान हो गया, लाफ की machine दो लाख क्यों हो गई, मतलब 50,000 का नुक्सान हो गया, तो भईया इदे लिखिये कितरी amount ने 50,000 और किस चीज में है तो हम लिख देंगे मशीन में हमें नुकसान हो गया वैसे ही हमने एक investment किया था एक लाग ग्रक्शन का सर आज वो investment यह एक लाग 70 ह這樣的 हो गया मतलब हमें म ल से करो भाइदा हो गया तो 70 thousand यहां लिखेंगे credit प्रिट में और सामने लिख देंगे हमें investment में फाइदा हो गया वैसे ही हो सकता है हमने कोई particular furniture खरीदा हो 50,000 रुपे में आज वो furniture 30,000 रुपे का नुकसान हो गया क्यों कि हमारे furniture के भाव गिर गये हैं जो furniture हमने 50 में खरीदा था अब वो 30,000 का ही बचा है तो हमें net 20,000 का लॉस हो गया वैसे ही सपोस्केली हमारा एक डेटर था जिससे हम 10,000 रुपे मांगते थे सर वो डेटर गुजर गया वो डेटर गुजर गया पैसे नहीं मिलने वाले हैं तो पैसे ड आपको सिर्फ आपका टॉपिक समप्त हो गया है आपका टॉपिक यहां पर खतम हो गया बच्चा लोग पॉनसली आपने कुछ नहीं किया मैंने कुछ नहीं पर मैंने आपको revaluation account पूरा सिखा दिया है अब खाली balance करना है चलिए करेंगे balance यहाँ पर कितना आया balance देखते हैं यह double line से हमेश account close करने का please make it sure और एक लाग प्लस 70,000 एक सतर प्लस 15 तो 1,85,000 आ गया यहाँ पर 185 में से 80,000 माइनस करेंगे तो बचेगा 1,05,000 उसको कहा जाएगा two revaluation profit और वो बढ़ जाएगा दोनों partners में A और B अगर ratio equal रहा तो 1,05,000 हमें दोनों partner में बाटना पड़ेगा equal proportion के अंदर जो लगबग लगबग होगा 52,500 रुपए ठीक है भाईया टोटल कर देदे 1,85,000 और यहाँ पर हमारा revaluation account पुरी तरह से खतम हुआ मैं आपको guarantee बताता हूँ यह फाइदा नुकसान का formula यह मूल मंत्र दिमाग में बिठा लो आपको कूछ रटना नहीं पड़ेगा school में रटवाते increase in asset, decrease in asset, decrease in liability, decrease in liability औललू यह सब थोड़ी करता है सब बेकार है फाइदा नुकसान भईया हम content है हम commerce वाले है commerce वाले को फाइदा नुकसान पहले समझ में आता है अब अपने यहाँ पे इसके कुछ sums गिलते है, revolution account बनाने के कुछ sums करते हैं कुछ कोशिश करते है revolution account को और simple करने की चलिए आपके सामने में एक sum लेके आया हूँ, बिचा समझ रहा थोड़ा सा मेरी दिक्कत भी, मैं sum आपके सामने भले उपर लिख रहा हूँ अगर आप mobile phone से पढ़ रहे तो शायद एक question आपको एकदम clear visible नहीं होगा, तो यहाँ पर दो suggestions है, पहली बात तो भाईया जब कभी भी online पढ़ो तो ठीक है, अगर आपको लग रहा है आपके पास laptop नहीं है, को अटेंशन यह mobile phone से, आप screen share करके अपने घर की TV में देख सकते हो, अगर आपको लग रहा है आपकी TV स्मार्ट TV नहीं है, कोई problem नहीं है, पंदरा सो रोबे का Google Chrome आता है, जिसको Chromecast बोलते है, आप आराम से जाएए, flip card Amazon पर आपको मिल जाएगा, Chromecast लगा लीजे, आप आराम से अपने mobile phone से अपने TV में cast करके आप देख सकते हो, आपको ए ये वीडियो बहुत उपर लिखावा question बहुत छोटा लग रहा है, तो आपको ये करना पड़ेगा, दूसरा उपाई ये है, कि भया देखो ही मत, आप अपने गुजरात बोर्ड की textbook निकाल लो, जिसके पास नहीं PDF डाउनलोड कर लो, अगर आपके पास PDF नहीं मिल रहा हो, मुझे message करो, मैं आपको PDF भेज दूँगा, ये तो एक काम करता हूँ, मैं आज आपको अपने टेलिग्राम वाले चैनल पर PDF भेज देता हूँ, ठीक है, आप आराम से वो PDF को अपने मोबाल में रखो, या अपने दूसरे device में रखो, या आपके पास textbook हो, तो सबसे बढ़ि और आपके लिए थोड़ा सा पड़ाई इंट्रस्टिंग बजा है, आपकी आपको नुक्सान ना पूर, मेरा main concern वो रहेगा, ठीक है, चलिए, सब हमें question दे रखा है, हमें question में का गया, हमारे पास तीन पार्टनर है, भावना भरत और दूश, ठीक है, अब ये तीनों पार हमारे ratios change हो रहे हैं, फिर भी भाईया, इनको revaluation करना है, तो करने दू, इनको कोई ना नहीं कर सकता, allowed है इनको 100%, so यहां हम बनाने वाले हैं, revaluation account, ठीक है भाईया, तो यहां में आगया, revaluation account बनाने में, ये बन गया, मेरा revaluation account का format, I hope this is visible, हाँ, ये तो अच्छे से दिख रह है, चलिए, question नहीं दिखेगा, don't worry, make a adjustment, आपके पास यहां पर दोड़ाता रहूँगा, आपको यहां पर एक adjustment सुनाता रहूँगा, तो टेंशन मत लीजेगा, चलिए, start करेंगे हमारे सबसे पहले adjustment के साथ में, the value of land is 7 lakh रुपी, जमीन की value हो गई है, 7 lakh, balance sheet में चेक पे र फाइदा हो गया है, बचा लोग आप exam में ऐसा नहीं करेंगे, आप लोग को पूरा perfect format बना के करना है, आप ऐसे नहीं कर सकते हो, आपके लिए format बहुत important रहेगा, so please आप लोग अच्छे से format draw करेंगे, चलिए, next बढ़ेंगे, the value of building increased by 1 lakh, सिदा देही दिया, the relation देखने की जरुती नहीं है, building की value 1 lakh से बढ़ गई है, भया फिर से फाइदा हो गया, तो हम कर देंगे यहां पर buy building, अच्छा भया, कितने का फाइदा हो गया, 1 lakh रुपे का फाइदा हो गया, क्या बाते भया, मज़े है, आगे बढ़ेंगे, next one, the market value of machine is 250,000, which is to be recorded in the books, हमारी machine की market value हो नुक्सान हो गया, तो नुक्सान हो जाएगा, तो debit में आ जाएगा, सामने लिखेंगे to machine, हमें machine में नुक्सान हो गया, 1 lakh रुपे का, आगे बढ़ेंगे, provision for doubtful debt on data is to be maintained at the rate of 20% on data, हमें bad debt reserve बनाना है 20% data का, data कितने हैं भया, data है, 1 lakh उसमें reserve बनेगा, 20,000 का मतलब 20,000 का न प्रेटर और आप bracket में bad debt reserve भी लिख सकते हो, या provision for doubtful debt भी लिख सकते हो, कोई problem नहीं है, next one, creditors amount into 10,000 are not required to be paid, क्या वात है भया, 10,000 हम से कोई मांगता था, अब हमें उसको देना नहीं है, तो भया, मज़े हो गया, 10,000 के creditors देने नहीं है, मतलब हमें फाइदा हो गया, तो income मिलने वाली है, अभी तक मिली नहीं है, मिलने वाली है, रिकॉर्ड नहीं किया है, तो भया लिख देते हैं यहां पर, income receivable कितने मिलने वाले है, 5000 फाइदा हो गया, और outstanding expenses 3000, चलिए भया, ये भी outstanding expenses जिसको हमने record नहीं किया है, अब record कर देते हैं, भया, outstanding expense आ गया, 3000 का, और इसी के साथ हमारा revaluation account समाप हुआ, yes, done, revaluation done, इतना ही question है कि exam में 3-5 mark फुकड के मिलने वाले आपको, चलिए मैं यहां पर total करूँगा, तो जब हम यहां पर total करने जा रहे हैं, हमें पता चल रहा है, हमारा total होने वाला है, 2,00, 1,00, 3,00, 3,00, 3,00, 15,000, तो 3,00, 15,000 का मेरा total हो गया, तो भाईया, यहां पर भी आना चाहिए, 3,00, 15,000, चलिए भाईया, 3,00, 15,000 debit में भी आना चाहिए, देखते हैं, कितना आ रहा है, debit में आ रहा है, हमारा 2,00, रुपए, मतलब एक तरीके से हमें फाइदा हो गया, 1,00, 15,000 रुपए का, तो इसको कहा जाएगा, revaluation profit क्या कहा जाएगा इसे, revaluation profit और हम बाट देंगे partners में, हमारे पास partners है, भावना, भरत और भुमेश, भावना, भरत और भुमेश में, क्या ratio में बढ़ेगा, यह 2,00, 1,00, 2,00, 1,00, 1,00, 1,00, 15,000, पूरे के पूरे डिवाइड कर देंगे, जो भी ratio, जो भी proportion है, आपको 2,00, 2,00, 1,00, 1,00, 15,000, यहां पर बाटना रहेगा, और आपका सम यहां पर खत्म हो जाता है, सर, कुछ भी किया, मैंने, मैंने कुछ भी बढ़ा किया, नहीं किया, बहुत simple है, सर, इसके साथ हमारे question में पूछा गया था, prepare revaluation account, वो हमारा काम हो गया है, बढ़ हमें कहा गया है, हमने general entry भी बना नहीं है, अब यह अच्छी चीज आ गई है, general entry कैसे बनाएंगे, लल्लू है, एकदम, एकदम लल्लू है, honestly, जो buy वाला item उसको कर दो, debit, सामने revaluation, credit, जो two वाला item उसको कर दो, credit, सामने revaluation, debit, खत्म, honestly, देखिए, ऐसे, let me change my pen color, देखिए, यह land क्या हुआ है भाईया, buy है, तो हमारी पहली entry हो जाएगी, land account debit to revaluation, जो amount लिख दो, दूसरा, machine भी buy है, sorry, building, so building account debit to revaluation, जो amount लिख दो, machine है भाईया, to मैं, तो भाईया, machine को कर दो, credit, सामने आ जाएगा revaluation, so revaluation to machine, done हो गया भाईया, सबके लिए, अलग-अलग entry करोगे, तो भी चलेगा, adjustment wise entry करोगे, तो भी चलेगा, साथ में करोगे, तो भी चलेगा, tension मत देना, मेरा preference ही होता है, कि adjustment wise entry करो, एक adjustment, एक asset का दिया है, तो उस asset के अलग entry करो, एक adjustment में दोनों asset दे दिया, तो दोनों asset की कमाई entry करना चाओ, तो कड़ सेक्टे हो, अगर आपको लग रही है तकलीफ, तो outstanding expenses, मतलब हम लोग हर चीज़ को बहुत easily यहाँ पे लिख सकते हैं, revaluation account बनने के बाद में entry में कुछ नहीं करना है, जो buy वाली amount है, वो सारी debit सामने revaluation credit, जो two वाली amount है, वो सारी credit सामने revaluation debit, बोलो तरह राद, that's it, that's it, इतना ही आपको करना है, so revaluation account एकदम बच्चों जैसा topic होता है, last entry profit की भी करना ना भूले, profit के entry हो जाएगी, revaluation account debit, तो जो भी partner है, जो भी partner है, x, y, z, या भावना बरत में, जो भी होगा, उसके account में credit कर देंगे, हमारा काम खतम और यह ताम जहाम भी खतम, sir, बहुत easy is a topic, revaluation account is very, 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 very easy, I hope people are getting this topic very clearly, right, यह topic आपको clearly समझ में जाना चाहिए, बहुत ही बच्चों जैसा, बहुत ही सामन यह सा topic है, right enough, चलिए हमारे पास time में तो एक अच्छा कासा कोई बड़ा सम कर लेते हैं, जिसमें शायद हमें balance sheet बनाने की भी बारी आए, अब मैं चाहूँगा, एक समना आपको बताओ, थोड़ा सा बड़ा, जि मैं कोशिश करता हूँ कि 12 में से 10 तो at least करा हूँ, बट फिर भी किसी reason से, अगर मैं एक आदा illustration को बीच में miss कर दूँ, और आप चाहते हो कि वो illustration भी मैं करा हूँ, आपने try किया घर पे, आपको answer नहीं आ रहा है, या आपको कोई एक आदा adjustment में difficulty है, सर ये comment section आपके लिए ह use करो इसको, अगर आप चाहते हो, मैं पूरा sum भी करो, कि सर आपने illustration number 10 छोड़ दिया था शायद, फ्लीज वो illustration 10 भी हमको करवा दीजे न, 100% कराएंगे, सर, 100% कराएंगे, आप comment में लिखे तो देखो खाली, 100% कराएंगे, मुझे भी कुछ दिन पहले एक बच्चे ने message कि सर प्लीज 12 गुजरादबुर का अकाउंट चालू कीजे न, आज उस बच्चे के लिए मैं यहां आयो, आप जाके देखेगा, किसी एक बच्चे ने comment किया, 12 गुजरादबुर का अकाउंट चालू कीजे, मैं पूरा चौथा chapter complete कराना यहां, आके बैढ़ गया हूं, तो सर आपे हमें balance sheet भी बनानी है, बहुत simple such question है, बहुत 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 easy question है, बिल्कुल घबराना मत, बहुत मज़े से होगा, बस कोशेशी कीजेगा, कि दोनों के दोनों account साथ में, मतलब revolution account प्लस balance sheet, statement है वो रही, दोनों साथ में बना लो, बेवकूफ लोग होते जो पहले पू इनी जगे छोड़े कैसे पता चलेगा, यार ज्यादा छोड़ना क्यों tension ले रहा है, आपको exam में कोई problem नहीं है, थोड़ी सी space ज्यादा रहीगी तो, और वैसे अकल से भी पता चलता देखे, हमारे यहाँ पे 7 adjustment है, मतलब आपको 10 line revolution में maximum हो गई है, 7 line adjustment की 3 line profit को transfer करने की, अगर हमने माना कि सारे के सारे adjustments एकी side में आगे, तो मैंने 7 line बोली है, मतलब 10 line आप revolution के लिए छोड़ दो, आपको और conservative रहना भईया, 12 line छोड़ दे, 15 line छोड़ दे बस, उससे जादा तो क्या load पड़ेगा, तो आप अपना थोड़ा सा judgment लीजिए, practice ते धीरे धीरे आ जा start करते हैं, so सबसे पहले हमने देखा, land and building is to be increased by 25%, भया, land and building की value 25% बढ़ानी है, book में land and building के 2,00,000 का, 25% बढ़ाना है, मतलब 50,000 से बढ़ाना है, मतलब भया, फाइदा हो गया, सारे फाइदे credit में, तो यहां में लिखूंगा, मुझे 50,000 का फाइदा हो गया, और सामने लि land की price 50,000 से बढ़ गई है, 25% बढ़ गई है, furniture values to be decreased up to 90%, furniture value को हमें 90% पे decrease करना, मतलब 10% decrease करना, in short, furniture कितना है भया, हमारे पास 40,000 का, 4,000 का decrease कर दो, तो यहां आ जाएगा, to furniture, अब अच्छा मैं चाहूंगा, साथ साथ में balance sheet में भी entry करते रहते हैं, चलिए, कितना है भया, हमारे पास land पहले कितना था, अब हम यहां लिखेंगे, हमारे पास land था, 2,00,000 रुपएगा, इस बार land की value कितनी increase हो गई है, इस बार हमने appreciate किया है value को, that is 50,000 से, इधर आ जाएगा बार, 2,50,000, वैसे ही हम बात करते हैं, next है हमारा asset furniture, furniture कितने का भया, 40,000 का है, हम adjustment में कहा आ गया, furniture is to be decreased up to 90%, मतलब 90% पे लेकर आना है, furniture को, so हम कर देंगे, depreciation लग गया, furniture पे, कितना लग गया, 4,000 का depreciation, that is 10%, so 36,000 आ गया है, which is 90% of the value, do adjustment हमारे खतम हो गया, मज़े से, को tension है, कोई load है, नहीं है, चलिए, आगे बढ़ेंगे हम लोग, market value of machinery 72,000, चलिए भया, machine कित तो यहां कर देंगे, to machine, और साथ-साथ में, belly sheet में, entry करते रहो, so यहां आ जाएगा, machine हमारे पास, पहले था, 80,000 का, अब की बार, 8,000 कम हो गया, आप डेपरी लिखोगे, revaluation लिखो, दोनों चलेगा, tension मत लेडा, net बाहर आ जाएगा, 72,000, मेरे पास जगे कम, इसलिए मैं खाले adjustment के entries कराऊंगा, बाकि आप खुद करके टैली कर लेना, I am 100% sure आपको आएगा, 100%, 99 भी नहीं बोल रहा हो है, चलिए next one, book value of closing stock is 10,000, less than its market value, भया closing stock की value कितनी है, 45,000, जबकि book value 10,000 कम है, मतलब 35,000 है, मतलब 10,000 का नुकसान हो गया, तो यहां हम कर देंगे, 10,000 में, stock क for debit, और यहां लिख देंगे, हम लोग हमारे पास था closing stock, कितना था भया, 45,000 था, और हमें minus करना है, depreciate करना, उसकी value को 10,000 से, मतलब हमारा stock हो गया, 35,000 का, डने भया, 35,000 का stock हमारा यहां पे हो रहा है, थोड़े से 0 शायद आपके लिए कट रहे हैं, समझ लेना, यार मैं ब बढ़ने वाले है, next topic के हमारा, yes, to keep total bed debt reserve, 3600 on data, हमें bed debt reserve रखना है, 3600, जबकि bed debt reserve 1500 already है, हमें 3600 करना है, 1500 already है, 3600 करना है, मतलब मुझे 2100 का bed debt reserve और बनाना पड़ेगा, 2100 आ जाएगा, यहाँ पे two bed debt reserve, right, data मैं से माइनस कर दो, तो data यहाँ पे थे हमारे पास, 30,000, 30,000 में से आपको bed debt reserve रखना है, 3600 का, तो 3600 है में यहाँ पे माइनस कर देंगे, और net amount हमारे पास बचने वाली है, 26,400, वो हमने बाहर लिख दी है, ठीक है बच्चा, आगे बढ़ेंगे, यह तो पूरा ऐसेट सेट बढ़ दिया, कुछ, liability पे भी लेके आजा, मेरे, वाई, हाँ, creditors amounting to 5000, out of the total creditors are not to be paid, आया liability में 5000 के creator पे नहीं करने, वहाँ जल से हो गए, 5000 के creator पे नहीं करेंगे, तो buy creditor, चलिए creator कितना था वहाँ, हमारे पास 35,000 का, हमें 5000 का पे नहीं करना है, मतलब हमारा creator बचेगा 30,000 का, इसको आप लिख देंगे 5000 minus for evaluation, that's it, या फिर return off लिखोगे तो भी चलेगा, आपको जो लिखना हो चलेगा, doesn't matter station मत लीजेगा, next one, unrecorded interest on bank overdraft, हमें bank overdraft पे interest भढ़ना है, 45,000 का, सरी हमारा expense है, so हम यहाँ पर कर देंगे interest on bank OD, कितना है भाईया, 45,000 है, चलिए भाईया, bank overdraft हमारे पास दिख रहा है, हमारे पास bank OD था, कितना था, 90,000 क अब हमें उस पर interest भढ़ना है, plus interest हो गया हमारे पास, 45,000, तो हमारा bank OD हो जाएगा, 94,500 का, खतम हो गया, मजाक लग रहा है तुम्हें, खतम हो गया, honestly खतम हो गया, आपको यहाँ कुछ भी नहीं करना है, अब आप चाहो जैसे करो, यहाँ पर आपको मिलेगा, revaluation profit, यह जाजा कहता, भया, profit होगा, क्रेडिट में 55,000 है, और debit में लगबग, लगबग, 10,000, 20,000, 22,000, 26,000, 30,600, something आ रहा है, मैंने mathematically चेक नहीं क्या आप कर लेना, so difference आना चाहिए, revaluation profit ही आएगा, जो भी profit आएगा, capital में add करके, balance sheet में transfer करके, balance sheet को telly कर लेना, और अगर by chance कोई asset ल लिखने पड़ेंगे, जैसे कि हमने land and billing लिखा, हमने machine लिखा, हमने furniture लिखा, हमने closing stock लिखा, बड़सर हमने investment नहीं लिखा, investment के बारे में कोई adjustment नहीं है, तो उसको same to same लिख दो, ठीक है, data हो गया, business receable के बारे में कोई adjustment नहीं, same to same लिखो, income receable के बारे में कोई adjustment नहीं, same to सेम लिख दो कोई टेंशन मतलो capital account और current account हमें दे रहे के ध्यान रखना यहां पर current account दिया है मतलब revaluation profit current account में transfer होगा so please capital account गलती से भी मत लिख देना ठीक है so capital account तो same लिख दो 1090,000 current account में जो भी है उसमें revaluation का profit add करके final balance net बहार लिख दो creators already आ चुका है bank audio already आ चुका है outstanding expenses आपको 3500 लिखने पड़ेगी और आपका some वहाँ पर टेली हो जाता है मेरे पास जगे कम है इसलिए मैंने main main मुद्धे सारे कर दिये और मैं sure हूँ 100% sure हूँ कि आपको ये 100% topic आ गया है और इसके साथ मैंने आपके chapter का दूसरा part that is revaluation account खतम कर दिया है अब एक छोटा सा तीसरा part बचेगा जिसको हम बोलते हैं distribution of reserve वो मैं मेरे अगले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तब तक के लिए बबाए ध्यान रखे सारे समस करिए सारे exercise के questions कीजिए मुझे comment section में आपके बताए कि आपको exercise में कौन सा question नहीं आया मैं एक single video बनाऊँगा एक घंटे का वीडियो बनाऊँगा जो जो बच्चों ने comment में मुझे जो जो questions पूछे है exercise के हो या illustration के हो उन सारे questions को solve करने के लिए एक घंटे का एक single video में बनाने वाला हूँ जिसमें मैं सारे के सा जबालों के सारे जबाब देने वाला हूँ अगर आप मुझे कोई question नहीं पूछोगे comment में तो मैं मेरे हिसाब से exercise के कुछ अच्छा-च्छे question solve करूँगा right so इस तरह से इस particular chapter के total 4 video रहेंगे पहले video में हमने सिर्फ पढ़ा ratio sacrifice gain ratio दूसरे में हमने पढ़ा revaluation तीसरे में हम पढ़ने वाले about distribution of reserve and चौते में exercise solve करेंगे वह सबसे बड़ा वीडियो होगा एक सवा घंटे का वीडियो होगा जिसमें exercise के कुछ बड़े-बड़े questions को आपके लिए solve करूँगा so please जरूर से comment box में लिखे आपको कौन सा topic कौन सा sum नहीं आया है ठीक है बच्चा चलिए कर दो